अस्सलाम वालेकुम। आज हम जमात हश्तुम मज़मून रियाज़ी का पंद्रहवां सबक रकबा, इस सबक में Practice set 15.6 के सवालात हल करेंगे। इस मश्की सेट का ये दूसरा वीडियो है। इसी तरह इस सबक का ये छठा और आखिरी वीडियो है। इससे पहले हमने सवाल नंबर एक और सवाल नंबर दो हल किए हैं। आइए तीसरा सवाल देखते हैं। एक दायरवी बाग का कुत्र बयालीस मीटर है। इस बाग के गिर्द तीन अशरिया पाँच मीटर चौड़ाई का रास्ता है। रास्ते का रकबा मालूम कीजिए। यहाँ पर एक दायरवी बाग का कुत्र बयालीस मीटर दिया हुआ है। दायरवी बाग यानी दायरा नुमा, यहाँ पर ये दायरा नुमा बाग है, इसका कुत्र जो दिया हुआ है वो बयालीस मीटर है, यानी इस बाग का निस्कुत्र 21 मीटर होगा। इस बाग के गिर्द तीन अशरिया पाँच मीटर चौड़ाई का रास्ता है। अब इस बाग के गिर्द यानी इस बाग के एतराफ़ में चारों तरफ तीन अशरिया पाँच मीटर चौड़ा रास्ता है। यहाँ पर हम पहले लिख देंगे दायरे का निस्कुत्र 21 मीटर। इसी तरह ये बाग के गिर्द तीन अशरिया पाँच मीटर चौड़ा रास्ता यानी यहाँ से यहाँ तक की पैमाइश तीन अशरिया पाँच मीटर है। इस रास्ते का रकबा मालूम कीजिए। तो हमें यहाँ पर जो रास्ता है इस रास्ते का रकबा मालूम करना है। तो यहाँ पर हम गौर करते हैं तो जो बाग था वो एक दायरा नुमा है, जो हमें पहला दायरा हासिल हो रहा है इसे हम अंदरूनी दायरा कहेंगे। इसी तरह रास्ता मिलाने के बाद हमें यहाँ पर दूसरा दायरा हासिल हो रहा है जिसे हम बैरूनी दायरा कहेंगे। तो अब यहाँ पर हम बैरूनी दायरे का निस्कुत्र भी ले लेते हैं। बैरूनी दायरे का निस्कुत्र, अंदरूनी दायरे का निस्कुत्र और उसके अंदर हमें रास्ता जो है उसकी चौड़ाई जमा करना होगा, यानी बैरूनी दायरे का निस्कुत्र होगा इक्कीस जमा तीन अशरिया पाँच बराबर चौबीस अशरिया पाँच मीटर। अब यहाँ पर हमें दो दायरे और दो निस्कुत्र हासिल हो गए हैं। हमें सिर्फ यहाँ पर रास्ते का रकबा मालूम करना है। रास्ते का रकबा मालूम करने के लिए हमें बैरूनी दायरे का रकबा मालूम करना होगा और उसमें से अंदरूनी दायरे का रकबा मालूम करने के बाद तफरीक करना होगा, यानी रास्ते का रकबा होगा बैरूनी दायरे का रकबा तफरीक अंदरूनी दायरे का रकबा। अब यहाँ पर हमें दो दायरों के रकबे मालूम करना है, इसलिए हम बैरूनी दायरे के रकबे को ए नाम दे देते हैं और अंदरूनी दायरे के रकबे को बी नाम दे देते हैं। और सबसे पहले ए मालूम करते हैं। ए यानी बैरूनी दायरे का रकबा। हम जानते हैं दायरे का रकबा बराबर होता है पाई आर कुव्वत दो, इसलिए दायरे का रकबा बराबर होगा पाई की कीमत बाईस बटे सात ज़रब आर कुव्वत दो यानी बैरूनी दायरे का निस्कुत्र चौबीस अशरिया पाँच कौस कुव्वत दो।
ये बराबर होगा बाईस बटे सात ज़रब चौबीस अशरिया पाँच ज़रब चौबीस अशरिया पाँच। अब यहाँ पर चौबीस अशरिया पाँच को सात से तकसीम करते हैं, सात एक सात और सात तिया इक्कीस और सात पंजे पैंतीस, यानी जवाब आया तीन अशरिया पाँच। बाईस ज़रब तीन अशरिया पाँच ये होगा सतहत्तर ज़रब चौबीस अशरिया पाँच, जैसे कि वैसे बाकी बचे। सतहत्तर ज़रब चौबीस अशरिया पाँच ये होगा एक हज़ार आठ सौ छियासी अशरिया पाँच मुरब्बा मीटर। इस तरह से हमने बैरूनी दायरे का रकबा मालूम किए। आइए अब अंदरूनी दायरे का रकबा मालूम करते हैं। अंदरूनी दायरे का रकबा यानी बी ये बराबर होगा पाई आर कुव्वत दो। पाई की कीमत लिख देते हैं बाईस बटे सात ज़रब अंदरूनी दायरे का निस्कुत्र आर ये था इक्कीस, हम यहाँ लिख देंगे इक्कीस कुव्वत दो, ये बराबर होगा बाईस बटे सात ज़रब इक्कीस ज़रब इक्कीस। अब सात से इक्कीस को तकसीम करने पर सात तिया इक्कीस, बाईस और तीन दोनों की ज़रब कर देते हैं, बाईस तिया छियासठ ज़रब बाकी बचा इक्कीस, छियासठ ज़रब इक्कीस ये होगा एक हज़ार तीन सौ छियासी मुरब्बा मीटर। अब यहाँ पर हमने अंदरूनी दायरा और बैरूनी दायरा दोनों का रकबा मालूम कर लिए हैं। अब इसके बाद हमें रास्ते का रकबा मालूम करना है। तो रास्ते का रकबा हमने इससे पहले देखे हैं कि बैरूनी दायरे का रकबा तफरीक अंदरूनी दायरे का रकबा, बैरूनी दायरे का रकबा ए और अंदरूनी दायरे का रकबा बी। अब यहाँ पर हम बैरूनी दायरे का रकबा लिख देंगे एक हज़ार आठ सौ छियासी अशरिया पाँच तफरीक अंदरूनी दायरे का रकबा एक हज़ार तीन सौ छियासी। अब यहाँ पर इनकी तफरीक कर लेते हैं, एक हज़ार आठ सौ छियासी अशरिया पाँच तफरीक एक हज़ार तीन सौ छियासी, तो बाकी बचता है पाँच सौ अशरिया पाँच। ये रकबा है इसलिए मुरब्बा मीटर। इस तरह से ये तीसरा सवाल हल करेंगे। चौथा सवाल, एक दायरे का मोहित अट्ठासी सम है, दायरे का रकबा मालूम कीजिए। यहाँ पर हमें दायरे का मोहित यानी घेराव अट्ठासी सम दिया हुआ है, दायरे का रकबा मालूम करना है। हम जानते हैं दायरे का रकबा मालूम होने के लिए दायरे का निस्कुत्र मालूम होना ज़रूरी है, इसलिए पहले हम दायरे के मोहित जो दिया हुआ है इसके ज़रिए दायरे का निस्कुत्र मालूम करते हैं। दायरे का मोहित बराबर होता है टू पाई आर. यहाँ पर अब कीमतें रख देते हैं। मोहित दिया हुआ है अट्ठासी बराबर दो, पाई की कीमत बाईस बटे सात ज़रब आर मालूम करना है जैसा का वैसा। यहाँ पर आर को अपनी जगह पर रख देते हैं, अट्ठासी भी अपनी जगह पर रहेगा, तो ये होगा अट्ठासी ज़रब सात बटे दो ज़रब बाईस, शुमार कुनिंदा में थे ये नसब नुमा में हो जाएंगे दो ज़रब बाईस। अब इसे हम तकसीम कर देते हैं, बाईस एक बाईस, बाईस चौक अट्ठासी। अब चार और दो ये भी कटते हैं, दो एक दो, दो दूनी चार, यानी अब हमारे पास आर बराबर बाकी बचा है दो ज़रब सात यानी सात दूनी चौदह सम। यहाँ पर निस्कुत्र मालूम हुआ चौदह सम। अब दायरे का रकबा मालूम करते हैं। दायरे का रकबा बराबर पाई आर कुव्वत दो, पाई की कीमत बाईस बटे सात ज़रब आर आया चौदह, तो इसे हम लिख देंगे चौदह कुव्वत दो।
इसे मज़ीद हल करने पर बाईस बटे सात ज़रब चौदह ज़रब चौदह, सात एक सात, सात दूनी चौदह। अब हमारे पास बाकी बचा है बाईस ज़रब दो यानी चौवालीस ज़रब चौदह, चौदह ज़रब चौवालीस ये होगा छः सौ सोलह। ये रकबा है। यहाँ पर मुहित सम यानी सेंटीमीटर में दिया हुआ था, इसलिए रकबा जो है वो मुरब्बा सम होगा। चौथे सवाल का जवाब आया 616 मुरब्बा सम। इस तरह से ये सवाल हल करेंगे। इसी के साथ यहाँ पर ये मश्की सेट मुकम्मल हुई और ये सबक भी यहाँ पर मुकम्मल हुआ। अल्लाह हाफिज़।